गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Study With Abhimaan में। तो आज मैं आपके लिए यूपी बोर्ड एग्जाम 2021 के लिए क्लास टेंथ के लिए Social Science का Model Paper लेकर आई हूँ। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिए ताकि जो भी वीडियो हम अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके। तो चलिए फिर आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं जो आपका Social Science है आपका उसका Model Paper. तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा आइडिया मिल जाएगा कि जो आपका क्वेश्चन पेपर होता है किस तरीके से आपका क्वेश्चन पेपर होता है और कैसे कैसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। और जो आपका ये Model Paper है तो आपका ये न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग है। जब आपके सिलेबस में थर्टी परसेंट की कमी कर दी गई थी तो उसी के अकॉर्डिंग आपका ये Model Paper है। तो आपका यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, आपका यहाँ पर ये सामाजिक विज्ञान का Model Paper है और आपका यहाँ पर लिखा हुआ है समय। तो इस पेपर को सॉल्व करने के लिए आपको कितना टाइम मिलता है, तो पेपर को सॉल्व करने के लिए आपको यहाँ पर तीन घंटे पंद्रह मिनट का आपको यहाँ पर समय मिलता है। आपका यहाँ पर नोट्स लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है कि प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है। यानी जो आपका यहाँ पर तीन घंटे पंद्रह मिनट का आपका यहाँ पर जो समय मिलता है तो इसमें जो आपका पंद्रह मिनट है इसमें आपको क्या करना होता है, जो भी पेपर है आपका क्वेश्चन पेपर उसको आपको अच्छे से देख लेना है, पढ़ लेना है और कौन कौन से क्वेश्चन आपको यहाँ पे सॉल्व करने हैं वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देख लेनी थी। इसलिए आपको यहाँ पर पंद्रह मिनट एक्स्ट्रा दिए जाते हैं ताकि आप क्वेश्चन पेपर को अच्छे से पढ़ सकें। और जो आपका ये पेपर है कितने मार्क्स का है टोटल, तो टोटल ये सेवेंटीन मार्क्स का आपका ये पेपर होता है। फिर आपका यहाँ पर कुछ निर्देश दिए गए हैं कि पेपर आपका कैसे कैसे इसमें क्वेश्चन पूछे गए, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर लिखी हुई हैं। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो आपका जो खंड का है इसमें आपसे जितने भी आपके यहाँ पर मल्टीपल टाइप क्वेश्चन यहाँ पर पूछे गए हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपका इसमें क्या पूछा गया है, क्वेश्चन हम देख लेते हैं। आपका यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि निम्नलिखित विकल्पों में से सही उत्तर चुनकर अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिए। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, जो भी जो भी आंसर आपका यहाँ पर राइट होगा उस आंसर को आपको अपने आंसर जो आपको कॉपी मिलती है एग्जाम टाइम में उसमें आपको यहाँ पर लिखना होगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया है कि वर्तमान समय में भारतीय संघ में कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं, ये क्वेश्चन आपका यहाँ पर पूछा गया है। और जो आपका ये क्वेश्चन पूछा गया कितने मार्क्स का है आपका, तो आपका ये क्वेश्चन यहाँ पर एक नंबर का आपका ये क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है। तो क्या पूछा गया है कि वर्तमान समय में भारतीय संघ में कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं, ये आपको यहाँ पर बताना है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, अगर हम आंसर की बात करें आपका इसमें, तो आपका इसमें जो ऑप्शन नंबर डी है यानी एट। तो वर्तमान समय में, तो वर्तमान समय में भारतीय संघ में कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं, आठ जो है वो केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो इसको आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, क्वेश्चन आपका यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। फिर इसके बाद क्या पूछा गया है, फिर इसके बाद आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि पुनर्जागरण युग का अभ्युदय किस देश से हुआ था, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया। क्या पूछा गया, जो आपका पुनर्जागरण युग है तो उसका अभ्युदय किस देश से हुआ था, ये आपसे यहाँ पर पूछा गया। तो ये आपका हिस्ट्री का क्वेश्चन है। तो इसमें राइट ऑप्शन की अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी यानी इटली। तो आपका जो पुनर्जागरण युग का अभ्युदय किस देश से हुआ था? इटली से हुआ था। इसको आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। फिर इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड आपका क्या पूछा गया है? क्वेश्चन नंबर थर्ड आपका यहाँ पर पूछा गया है कि विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कहाँ पर हुई थी? ये क्वेश्चन आपका यहाँ पर पूछा गया है। तो जो विश्व व्यापार संगठन इसकी स्थापना कहाँ पर हुई थी? तो इसमें अगर हम राइट ऑप्शन की बात करें तो कौन सा ऑप्शन आपका इसमें राइट हो जाएगा? आपका ऑप्शन नंबर सी यानी जिनेवा। तो जो विश्व व्यापार संगठन है इसकी स्थापना कहाँ पर हुई थी? जिनेवा में हुई थी। और जो आपका विश्व व्यापार संगठन है इसका मुख्यालय भी कहाँ पर है? जिनेवा में है। तो इसको भी आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट आपसे क्या पूछा गया है? नेक्स्ट आपका यहाँ पर पूछा गया कि मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? ये क्वेश्चन आपका यहाँ पर पूछा गया। क्या पूछा गया है? मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है, ये आपसे यहाँ पर पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन में अगर हम राइट ऑप्शन की बात करें तो कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा? आपका यहाँ पर ऑप्शन ए जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी 10 दिसंबर। तो जो मानव अधिकार दिवस है कब मनाया जाता है आपका? ये 10 दिसंबर को मनाया जाता है। तो इसको आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्या पूछा गया आपसे? नेक्स्ट आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि राष्ट्रवाद का प्रारंभ जिस देश में हुआ वह है। क्या पूछा गया आपसे यहाँ पर कि राष्ट्रवाद का प्रारंभ जिस देश में हुआ वो कौन सा देश है, ये आपको यहाँ पर बताना है। तो इसमें अगर हम राइट ऑप्शन की बात करें तो कौन सा ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा? आपका ऑप्शन नंबर सी यानी फ्रांस। तो जो राष्ट्रवाद का प्रारंभ है वो किस देश में हुआ था? फ्रांस में हुआ था। फिर इसके बाद आपसे क्या पूछा गया है? नेक्स्ट आपसे यहाँ पर पूछा गया कि असहयोग असहयोग आंदोलन का मुख्य कारण क्या था, ये आपसे यहाँ पर पूछा गया है। तो आपका इसमें कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा? तो जो आपका असहयोग आंदोलन का मुख्य कारण क्या था? रॉलेट एक्ट था। क्या था? यानी आपका इसमें ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, रॉलेट एक्ट। तो यहाँ पर आपके मल्टीपल टाइप क्वेश्चन सारे कंप्लीट हो जाते हैं और जितने भी क्वेश्चन हैं आपके यहाँ पर ये आपके एक एक नंबर के क्वेश्चन सारे हैं। तो क्वेश्चन आपके सारे इंपॉर्टेंट हैं, इन सारे क्वेश्चन का आंसर आपको पता होना चाहिए। अब इसके बाद आपका क्या आ जाता है? इसके बाद आपसे क्या कौन, कौन सा क्वेश्चन पूछा जाता है आपका? इसके बाद आपसे यहाँ पर जो आपके वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन होते हैं वो यहाँ पर पूछे गए हैं। तो इसमें आपका क्या पूछा गया है? देखिए इसमें आपका पूछा गया है कि लोकतंत्र के लिए जातिवाद क्यों घातक है, दो कारण लिखिए। और जो आपका ये क्वेश्चन है कितने नंबर का है आपका? आपका ये क्वेश्चन यहाँ पर दो मार्क्स का आपका ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। फिर इसी में आपसे क्वेश्चन नंबर एट क्या पूछा गया है? भारतीय लोकतंत्र की दो विशेषताएं लिखिए, ये भी क्वेश्चन आपका टू मार्क्स का है। फिर आपसे पूछा गया कि जर्मनी का एकीकरण कब और कैसे हुआ, ये आपका यहाँ पर है। तो ये भी आपका कितने नंबर का है? आपका यहाँ पर टू मार्क्स का आपका ये क्वेश्चन हो जाता है। तो अति आपके जो अति लघु उत्तरीय प्रश्न होते हैं ये आपके यहाँ पर पूछे गए हैं। फिर इसके बाद आपसे क्या पूछा जाता है? फिर इसके बाद आपसे यहाँ पर पूछा जाता है लघु उत्तरीय प्रश्न, यानी जो short type short type question होते हैं वो आपसे यहाँ पर पूछे गए। तो इसमें आपसे क्या पूछा गया है? क्वेश्चन नंबर टेन आपका कि भारत की विधायकों में महिलाओं के प्रतिनिधित्व की स्थिति लिखिए। यानी जो भारत की विधायिका है उसमें महिलाओं की महिलाओं के प्रतिनिधित्व की क्या स्थिति है उसके बारे में आपको यहाँ पर बताना है। तो जो आपके शॉर्ट टाइप क्वेश्चन होते हैं कितने मार्क्स का है आपका? ये थ्री मार्क्स का आपका यहाँ पर आपसे पूछा गया है।
फिर इसके बाद क्या पूछा गया आपसे, फिर इसके बाद इसी में जो आपका क्वेश्चन नंबर टेन है इसी में आपसे अथवा करके पूछा गया है। क्या पूछा गया है कि अथवा उत्तरदायी शासन की दो विशेषताएं लिखें। आपको दोनों क्वेश्चन में से आपको एक क्वेश्चन करना है, ये आपका यहाँ पर पूछा गया। फिर आपसे यहाँ पर पूछा गया question number eleven. Question number eleven आपसे क्या पूछा गया कि कौन ला से आप क्या समझते हैं, इस कानून को समाप्त करने का ब्रिटिश सरकार ने फैसला क्यों किया। ये आपसे यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है। क्या पूछा गया है कि कौन ला से आप क्या समझते हैं, तो कौन ला के बारे में आपको यहाँ पर बताना है। इसके बाद आपका यहाँ पर बताना है कि इस कानून को समाप्त करने के लिए जो ब्रिटिश सरकार थी उसने क्या क्या किया था, इसके बारे में भी आपको यहाँ पर बताना है। तो जो आपका कौन ला होता है ये क्या होता है, तो ब्रिटिश सरकार ने जिन कानूनों के सहारे मक्का के आयात पर पाबंदी लगा दी थी उसे क्या कहा जाता है, उसे आपका कहा जाता है कौन ला। तो ये भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। आपका बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है। तो इस तरह के क्वेश्चन में आपको यहाँ पर पॉइंट टू पॉइंट लिखना होता है, क्योंकि आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, कौन ला के बारे में पूछा है। तो कौन ला आपका क्या होता है, जो ब्रिटिश सरकार ने जिन कानून कानूनों के सहारे जो मक्का के आयात होता, जब मक्का का आयात होता था उस पर पाबंदी लगा दी थी, तो उसी को क्या कहा जाता है, उसी को कौन ला कहा जाता है। तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो इस क्वेश्चन का आपका यहाँ पर जो, और ये क्वेश्चन आपका कितने मार्क्स का है आपका, ये ये क्वेश्चन आपका यहाँ पर थ्री मार्क्स का आपसे पूछा गया है। अब इसके बाद आपका क्या आ जाता है, अब इसके बाद आपका यहाँ पर आ जाता है आपका लॉन्ग टाइप क्वेश्चन, यानी जो आपके विस्तृत उत्तरीय प्रश्न होते हैं वो आपसे यहाँ पर पूछे जाते हैं। तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आपसे क्या पूछा गया है, आपका यहाँ पर आपका यहाँ पर पूछा गया है कि लोकतंत्र के गुण दोषों का वर्णन कीजिए। क्या पूछा गया है, लोकतंत्र के गुण दोषों का वर्णन कीजिए, ये क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया। फिर इसी में आपसे अथवा करके पूछा गया, क्या पूछा गया कि भारतीय संघ में केंद्र राज्य संबंधों का वर्णन कीजिए। तो दोनों में से आपको एक क्वेश्चन करना है और आपका एक क्वेश्चन कितने मार्क्स का है, आपका सिक्स मार्क्स का आपका ये क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन को आपको बहुत ही अच्छे से डिटेल में लिखना होगा, पॉइंट वाइज आपको यहाँ पर सारी बातें बतानी होंगी, क्या क्या चीज़ें हैं। तो जिस तरह से आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा उसी तरह से आपको यहाँ पर आंसर करना है। तो जो आपका ये लॉन्ग टाइप क्वेश्चन है इसलिए आपका ये कितने मार्क्स का है, ये सिक्स मार्क्स का आपका ये क्वेश्चन पूछा गया है। अब इसी में आपसे दूसरा क्वेश्चन क्या पूछा गया, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपसे यहाँ पर पूछा गया कि महान महान मंदी के कारण कारणों की व्याख्या कीजिए और बताइए अर्थव्यवस्था पर इसका क्या प्रभाव पड़ा। ये क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है। और इसी में आपसे अथवा करके पूछा गया कि विश्व अर्थव्यवस्था ने कैसे स्थान ग्रहण किया, इसमें तकनीक का क्या योगदान है। तो दोनों में से आपको एक करना है, जो आपको आता रहेगा आपको वही क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर करना है। और ये भी क्वेश्चन आपका कितने मार्क्स का है, सिक्स मार्क्स का है, क्योंकि आपका ये लॉन्ग टाइप क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है। तो इसको आपको अच्छे से डिटेल में इस क्वेश्चन के आंसर करने होंगे। अब इसके बाद आपका क्या आ जाता है आपके पेपर में, इसके बाद आपका यहाँ पर आ जाता है मानचित्र संबंधी प्रश्न, जो आपको मैप में जो चीज़ें लिखनी होती हैं वो आपको यहाँ पर बताना होता है। तो आपका यहाँ पर क्या लिखा है कि निम्नलिखित स्थानों को भारत भारत के दिए गए रेखा मानचित्र में आपको यहाँ पर एक आपको यहाँ पर एक मार्क दिया गया, एक चिन्ह दिया गया, उसी चिन्ह के सहारे आपको जो आपको मैप मिलेगा उसमें ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर बतानी होंगी। तो आपका यहाँ पर लिखा हुआ है क्वेश्चन आपका 14 क्या लिखा हुआ है, ये आपका मैप संबंधी आपका यहाँ पर ये क्वेश्चन है। तो आपको एग्जाम में मैप भी मिलता है, तो मैप में आपको ये सारी चीज़ें भरनी होती हैं। तो आपसे इसमें पूछा गया कि वह स्थान जहाँ सितंबर 1920 में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, ये आपको यहाँ पर मैप में भरना होगा। फिर आपको वो बताना होगा क्वेश्चन आपका इसमें क्वेश्चन नंबर सेकंड पूछा गया कि वह स्थान जहाँ जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, तो ये आपको यहाँ पर बताना होगा। तो आपने ये सब चीज़ें पढ़ी होंगी, आपका जलियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ पर हुआ था, तो ये आपका आपको इसको यहाँ पर जो आपको मैप मिलेगा मैप में आपको इसको भरना होगा। तो जो आपका जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था वो कहाँ पर हुआ था, आपका ये अमृतसर में हुआ था। तो आपको जब मैप मिलेगा तो मैप में आपको ये भरना होगा, जो आपका जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था कहाँ हुआ था, अमृतसर हुआ था। अमृतसर आपका कहाँ पर है, पंजाब में है। तो ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। और जो आपका जलियांवाला बाग हत्याकांड था ये कब हुआ था, आपका 13 अप्रैल 1919 को आपका ये जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। तो ये भी आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। फिर इसके बाद आपसे यहाँ पर पूछा गया कि वह स्थान जहाँ 1929 में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, तो जो कांग्रेस के कई सारे अधिवेशन हुए थे, तो जो आपका आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि 1929 वाला कांग्रेस अधिवेशन वो किस जगह पर हुआ था, जगह का नाम आपको बताना है। तो जो कांग्रेस का 1929 का अधिवेशन हुआ था वो कहाँ पर हुआ था, लाहौर में हुआ था। तो ये आपको मेंशन करना होगा मैप में। फिर इसके बाद आपसे यहाँ पर पूछा गया कि वह स्थान जहाँ सूती सूती मिल श्रमिकों का सत्याग्रह हुआ था, ये आपको यहाँ पर बताना है। फिर इसके बाद आपका यहाँ पर लिखा कि वह स्थान जहाँ पर 1927 में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, ये आपको यहाँ पर बताना है। तो ये आपके मैप संबंधी सारे वर्क हैं, तो इसको आपको मैप में करना होगा। तो ये आपके हो गए खंड का के सारे क्वेश्चन। अब आपकी बारी आ जाती है खंड खा की। तो खंड खा में आपका क्या है, खंड खा में आपका यहाँ पर जो आपके मल्टीपल टाइप क्वेश्चन सबसे पहले आपसे यहाँ पर पूछे जाएंगे। तो आपका यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, आपको वही लिखा हुआ है कि जो भी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा उसको आपको अपनी आंसर कॉपी में लिखना होगा। तो आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है क्वेश्चन, क्वेश्चन आपका पूछा गया कि चिपको आंदोलन संबंधित है। तो जो आपका चिपको आंदोलन है वो किससे संबंधित है, ये आपका संबंधित है वन संरक्षण से। तो जब पेड़ों की कटाई होती थी तो लोग क्या करते थे, पेड़ों से जाके चिपक जाते थे ताकि पेड़ ना कटे। तो ये आपका आंदोलन चला हुआ था। तो जो आपका चिपको आंदोलन, इसीलिए इसका नाम रखा गया है, क्यों, क्योंकि जो लोग होते थे पेड़ों से जाके चिपक जाते थे, पेड़ को कटने नहीं देते थे। तो इसीलिए आपका ये किससे संबंधित है, आपका ये वन संरक्षण से संबंधित है। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद क्या पूछा गया है, इसके बाद आपसे पूछा गया क्वेश्चन नंबर 16 की कपास की खेती के लिए सबसे उचित भूमि कौन सी है, ये आपसे यहाँ पर पूछा गया है। तो जो आपकी कपास की खेती होती है, कपास की खेती के लिए कौन सी मिट्टी ज़्यादा उपजाऊ होती है, आपकी काली मिट्टी। कौन सी, काली मिट्टी। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और जितने भी क्वेश्चन आपके यहाँ पर है मल्टीपल वाले, ये आपके एक मार्क्स के यहाँ पर पूछे जाते हैं।
नेक्स्ट आपका क्या है, नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि इनमें से कौन सी रबी की फसल है। तो अभी मैंने आपको पढ़ाया हुआ है ज्योग्राफी में आपका जो लेसन चल रहा है कृषि, तो उसमें ये सारे टॉपिक आपके आए हुए थे कि रबी की फसल क्या होती है, जायद की फसल क्या होती है, खरीफ की फसल क्या होती है, किस मौसम में इनकी बुआई की जाती है, किस मौसम में इनकी कटाई की जाती है। तो ये सारे पॉइंट मैंने आपको पढ़ाए हुए हैं। तो जब भी आपका जो ज्योग्राफी का लेसन चल रहा है कृषि यानी एग्रीकल्चर, तो उसमें ये सारे पॉइंट मैंने आपको बताए हुए हैं। तो देखिए आपसे इसमें से क्या पूछा गया कि इनमें से कौन रबी की फसल है, ये आपसे यहाँ पर पूछा गया। तो इसमें आपका कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा, इसमें आपका ऑप्शन सी जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी मोटे अनाज। ये आपकी कैसी, आपकी कैसी फसल है, ये आपकी रबी की फसल होती है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया आपसे, नेक्स्ट आपका यहाँ पर पूछा गया कि भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कब लागू किया गया। तो भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ था आपका, ये आपका लागू हुआ था 1986 में, यानी 1986 में आपका जो भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम लागू हुआ था। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर इसके बाद आपसे क्या पूछा गया है, नेक्स्ट आपसे यहाँ पर पूछा गया कि भारत की प्रथम रेलगाड़ी चलाई गई थी, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया। तो यानी जो भारत में प्रथम रेलगाड़ी कब चली थी वो आपको यहाँ पर बताना है। तो इसका कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा आपका, इसमें आपका ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या, अठारह सौ तिरपन। तो अठारह सौ तिरपन में जो है वो भारत में पहली रेलगाड़ी यहाँ पर चलाई गई थी। तो ये आपके यहाँ पर क्वेश्चन हो जाते हैं। तो ये आपका खंड खा का क्वेश्चन था आपका मल्टीपल वाला। तो ये सारे क्वेश्चन जो हैं आपके यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब इसके बाद क्या आ जाता है आपका question number twenty. Question number twenty आपसे क्या पूछा गया है कि देश में, देशों में तीव्र एकीकरण की प्रक्रिया क्या कहलाती है, ये आपसे यहाँ पर पूछा गया है। क्या पूछा गया है कि देशों में तीव्र एकीकरण की प्रक्रिया कहलाती है, ये आपसे यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन का भी आपको यहाँ पर आंसर करना है। तो ये आपके मल्टीपल टाइप क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट हो जाते हैं। अब इसके बाद क्या आ जाता है इसमें, तो जो आपका खंड का है तो खंड का का तो आपका कंप्लीट हो गया। तो ये खंड खा का आपका यहाँ पर है आपका short type question, very short type question आपके यहाँ पर पूछे गए हैं। तो आपका क्या पूछा गया है, जैव संसाधन और अजैव संसाधन से आप आपका क्या पूछा गया, जैव संसाधन और अजैव संसाधन क्या होते हैं, इसके बारे में आपको यहाँ पर बताना है कि जैव संसाधन क्या होते हैं और अजैव संसाधन क्या होते हैं, इसके बारे में आपको यहाँ पर बताना है। तो आपका ये short type, very short type question है, तो इसमें आपको बहुत ज़्यादा नहीं लिखना होता, थोड़ा सा ही आपको यहाँ पर लिखना होता है। और आपका ये क्वेश्चन कितने मार्क्स का है आपका यहाँ पर, ये आपका दो नंबर का आपका ये क्वेश्चन पूछा गया है। फिर इसके बाद आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, इसके बाद आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि औसत आय का अर्थ लिखिए, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया। फिर आपसे पूछा गया कि भारत में परमाणु ऊर्जा के दो केंद्रों के नामों का उल्लेख कीजिए। तो ये आपके यहाँ पर जो वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन होते हैं ये आपके यहाँ पर कंप्लीट हो जाते हैं। और आपका एक क्वेश्चन कितने नंबर का है, आपका दो नंबर का आपका यहाँ पर ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। अब इसके बाद आपकी बारी आ जाती है शॉर्ट टाइप क्वेश्चन की, यानी लघु उत्तरीय प्रश्न की। तो लघु उत्तरीय में आपसे क्या पूछा गया है यहाँ पर, आपसे यहाँ पर पूछा गया कि प्राथमिक क्षेत्रों को परिभाषित कीजिए, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। फिर आपसे यहाँ पर अथवा करके पूछा गया कि पहाड़ी क्षेत्रों में मृदा अपरदन की रोकथाम के लिए क्या कदम उठाए जाने चाहिए, ये आपसे पूछा गया। तो दोनों में से आपको एक करना है, इसीलिए आपका यहाँ पर देखिए अथवा लिखा हुआ है। आप चाहे ये वाला क्वेश्चन करिए या आप ये वाला क्वेश्चन करिए, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको दोनों में से कौन सा क्वेश्चन आ रहा है। तो जो आपको अच्छे से आ रहा है उसी क्वेश्चन को आपको यहाँ पे करना होगा। और ये क्वेश्चन आपका कितने मार्क्स का है, आपका यहाँ पर ये क्वेश्चन आपका थ्री मार्क्स का आपका ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये हो गया। फिर इसके बाद आपसे इसमें क्या पूछा गया कि पर्यावरण में गिरावट से आप क्या समझते हैं, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। फिर आपसे इसमें अथवा करके पूछा गया कि सड़क परिवहन के कोई तीन गुण लिखिए। तो दोनों में से आपको एक क्वेश्चन यहाँ पे करना है और ये भी आपका कितने मार्क्स का है, थ्री मार्क्स का आपका ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो यहाँ पर आपके जो शॉर्ट टाइप क्वेश्चन है वो कंप्लीट हो जाते हैं। अब बारी आ जाती है आपके लॉन्ग टाइप क्वेश्चन की, यानी विस्तृत उत्तरीय प्रश्न की। तो इसमें आपका क्या पूछा गया है, आपका आपका इसमें पूछा गया कि वे कौन से विभिन्न तरीके हैं जिनके द्वारा बाजार में लोगों का शोषण हो सकता है, ये क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया। और ये क्वेश्चन आपका लॉन्ग टाइप क्वेश्चन है, तो इसमें आपको डिटेल में लिखना होगा। और कितने मार्क्स का है आपका, ये सिक्स मार्क्स का आपका ये क्वेश्चन पूछा गया है। अब इसी में आपसे फिर अथवा करके पूछा गया, देखिए अथवा करके आपसे क्या पूछा गया कि आर्थिक गतिविधियों के तीन क्षेत्रक कौन-कौन से हैं, सो उदाहरण समझाइए, यानी उदाहरण के साथ आपको यहाँ पर बताना है। तो इन दोनों क्वेश्चन में से आपको यहाँ पर एक क्वेश्चन करना है, आपका यहाँ पर इसीलिए अथवा लिखा होता है। तो दोनों में से आपको एक क्वेश्चन करना है और आपका एक क्वेश्चन जो है वो सिक्स मार्क्स का आपका यहाँ पर पूछा गया है। फिर इसके बाद आपसे क्या पूछा गया, फिर आपका यहाँ पर पूछा गया है कि भारत में कृषि क्षेत्र में होने वाली समस्याएं लिखिए। तो भारत में कृषि क्षेत्र में जो समस्याएं होती हैं उसके बारे में आपको बताना है। फिर आपसे यहाँ पर अथवा करके पूछा गया है कि संगठित और असंगठित क्षेत्रों में अंतर कीजिए। तो ये आपको इन दोनों क्वेश्चन में से आपको एक करना है जो आपको आता रहे। तो ये भी क्वेश्चन आपका कितने मार्क्स का है, सिक्स मार्क्स का आपका यहाँ पर क्वेश्चन ये पूछा गया है। अब आपकी बारी आ जाती है फिर से आपका मानचित्र कार्य का। तो जो भी आपके मैपिंग वाले वर्क होते हैं वो आपको यहाँ पर करने होते हैं। तो आपका यहाँ पर दिया गया है, क्या दिया गया है कि दिए गए भारत के मानचित्र में निम्नलिखित को दर्शाइए। तो आपका यहाँ पर, आपको यहाँ पर क्वेश्चन लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ कि उत्तर प्रदेश की राजधानी। तो उत्तर प्रदेश की राजधानी को आपको मैप में बताना, आपको मैप मिलता है एग्जाम में ना, तो मैप में आपको यहाँ पर बताना होगा। और आपको यहाँ पर एक मार्क दिया गया, एक चिन्ह दिया गया है, इसी के जरिए आपको वहाँ पर मैप में बताना होगा। तो उत्तर प्रदेश की राजधानी आपको यहाँ पर बतानी है इस चिन्ह के द्वारा, जो आपका ऐसा चिन्ह बना है ऐसे आपको वहाँ पर मैप में बताना होगा। तो ये आपका क्वेश्चन पूछा गया। फिर आपका पूछा गया कि किसी परमाणु ऊर्जा केंद्र का नाम इस चिन्ह के द्वारा नामित कीजिए, ये आपका यहाँ पर लिखा हुआ है। फिर आपका लिखा हुआ है कि इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, आपको यहाँ पर ये दिया गया है चिन्ह, तो इसके जरिए आपको यहाँ पर मैप में बताना होगा। फिर आपसे पूछा गया कि गुजरात की राजधानी, आपको यहाँ पर इस चिन्ह से बताना होगा। फिर आपका लिखा हुआ कि गेहूं उत्पादन का प्रमुख क्षेत्र कौन सा है, आपको बताना होगा इस चिन्ह से। तो ये आपका मैपिंग वाला कार्य हो जाता है।
तो इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में यहाँ पर पूछे जाते हैं। तो ये आपका यहाँ पर जो ये मॉडल पेपर है आपका यहाँ पर ये कंप्लीट हो जाता है। तो आपके एग्जाम में इसी तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। तो ये आपका Social Science का Model Paper था। I hope आप लोगों को एक आइडिया मिल गया होगा कि आपका जो पेपर है किस तरीके से पूछा जाता है, मल्टीपल टाइप क्वेश्चन कितने पूछे जाते हैं, वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन कितने पूछे जाते हैं, आपके शॉर्ट टाइप और लॉन्ग टाइप सारे आपको यहाँ पर अच्छे से समझ में आ, आ गए होंगे। तो जो आपका एग्जाम वाला पेपर होता है इसी पैटर्न पर बेस होता है। तो इस पेपर को आपको अच्छे से पढ़ लेना है, अच्छे से समझ लेना है। तो ये आपका हो जाए, आपका ये मॉडल पेपर था सामाजिक विज्ञान का। तो अगर आज की इस वीडियो में आपको कोई चीज़ ना समझ में आई हो या आपका क्वेश्चन को लेकर कोई डाउट हो या कोई आपको यहाँ पर क्वेश्चन पूछना हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और अगर आज की वीडियो आप सबको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.